Hello and welcome back to my channel Blossoms with richa. चलिए आज आपको दिखाते हैं अपने गार्डन में क्या क्या निकला हुआ है और संग में ये भी बताते हैं कि ऐसे कौन से फ्रूट्स और वेजिटेबल हैं जो आप अभी भी अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। तो सबसे पहले ये देखिए हमारी अंगूर की बेल है, मैंने आप लोगों को पहले दिखाया था जब इसमें कलियाँ निकल रही थी और अब देखिए ढेर सारे अंगूर लगे हुए हैं इसमें। बीच में बारिश वगैरह भी काफ़ी हो गई थी, आंधी वगैरह भी आई थी, तो समझ लीजिए फिफ्टी परसेंट तो अंगूर हमारे झड़ गए थे। आ, ये रेस्ट फिफ्टी परसेंट है जो कि बचे हुए हैं, वो भी काफ़ी क्वांटिटी में हैं। धीरे धीरे बड़े हो रहे हैं। तो इस समय भी आप ये एक प्लांट है अंगूर का जो कि आप अभी भी ऐड कर सकते हैं अपने गार्डन में, अभी भी लगा सकते हैं। ये अलग बात है कि अभी उतना आपका ये फ्रूटिंग नहीं करेगा, नेक्स्ट ईयर ज़्यादा अच्छे से फ्रूटिंग करेगा। लेकिन अभी भी आप अपने गार्डन में जो अंगूर का प्लांट है, अंगूर की बेल है, उसको आप ऐड कर सकते हैं। फिर नेक्स्ट हमारा आता है, ये देखिए हमारी ये तरोई की बेल है। तो तरोई की बेल भी आप इस समय बहुत आसानी से लगा सकते हैं अपने गार्डन में। संग में लौकी भी लगा सकते हैं। इन दोनों को आप बीजों के से लगा सकते हैं बहुत आराम से। ये जो आप मेरी बेलें देख रहे हैं, ये भी मैंने बीजों से ही उगाई हैं और देखिए कितनी बढ़िया हो गई हैं। ये देखिए छोटी-छोटी तरोई निकलना भी स्टार्ट हो गई है इनमें। और जब खुद की बोई हुई फल और सब्जियां जो हम ऑर्गेनिक तरीके से बोते हैं वो निकलती हैं तो मन में खुशी भी मिलती है। प्लस इनका टेस्ट भी जो बाज़ार से हम सब्जियां ख़रीद के लाते हैं उससे एकदम अलग होता है। तो आप लोग देख रहे हैं हमारी बेलें कितनी फ्रेश और कितनी हेल्दी हैं और फ्लावरिंग भी स्टार्ट हो गई है। इनको अभी मेरे ख्याल से केवल हफ्ता भर हुआ है और हफ्ते भर में ये इतनी बढ़िया ग्रोथ कर गई हैं। इनको ध्यान में ये रखना होता है कि थोड़ा सा इनको शेडेड एरिया में बहुत ज़्यादा धूप में नहीं रखना होता है। अगर इनको हम बहुत ज़्यादा धूप में रखेंगे तो एक तो हमारे फ्लावर्स झड़ जाएंगे और दूसरा हमारी बेल मुरझा भी जाएगी और बार-बार अगर मुरझाती रहेगी बेल तो हमारा जो बेल है वो चली जाएगी। इसलिए हल्के से शेड में इनको रखें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। प्लस इनको नेट वगैरह पे चढ़ाना ज़रूरी होता है। ये देखिए हमारे करेले की बेल है, तो करेले की भी बेल आप इस समय ऐड कर सकते हैं, बीजे से आराम से निकल आती है। और अभी तो पूरा सीज़न बचा है तो अभी भी आप लेट नहीं हुए हैं, अभी भी आप बो सकते हैं ये सब। और ये देखिए हमारे बैगन के छोटे-छोटे से सैपलिंग्स हैं, ये भी मैंने बीजे से ही बोए हुए हैं, बीजे से ही हमारे बैगन ये सब निकले हुए हैं। और ये देखिए ये लौकी की बेल है। शुरुआत में इनको थोड़ा सा जो शेड में रखना ज़्यादा सही रहता है। और लौकी की बेल तो आप धूप में आराम से रख सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं होती है। फिर नेक्स्ट प्लांट है जो नारंगी का, ये देखिए नारंगी है, ये भी मेरा चार पाँच साल हो गए हैं इस प्लांट को और देखिए हर साल ये इसी तरह फ्रूटिंग करता है। पूरा हमारा जो नारंगी का प्लांट है वो पूरा फ्रूट से लदा हुआ है। तो ये भी एक ऐसा प्लांट है जो इस समय आप ऐड कर सकते हैं अपने गार्डन में। और ये हमारा अनार का प्लांट है। अनार का तो अभी आप नहीं ऐड कर सकते क्योंकि गर्मियाँ अनार के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा हो गई है। बट आप नारंगी को ऐड कर सकते हैं क्योंकि वो बहुत ही रफ़ एंड टफ प्लांट होता है और सालों साल ऐसे ही चलता और फ्रूटिंग करता रहता है। फिर ये हमारा चीकू का प्लांट है, इसको भी आप इस समय ऐड कर सकते हैं अपने गार्डन में। देखिए मेरे प्लांट में कलियाँ निकलना स्टार्ट हो गई है। I hope कि इस साल ये चीकू का प्लांट हमारा फ्रूटिंग करेगा। चीकू एक ऐसा प्लांट है जो कि बहुत जल्दी फ्रूटिंग करना स्टार्ट कर देता है। आप जैसे लगाएँगे तो नेक्स्ट ईयर ही आपको फ्रूट्स उसमें मिल जाएँगे। तो ये बहुत अच्छा एक प्लांट है जो कि आप अपने फ्रूट गार्डन में या कह लें कि टेरेस गार्डन में आसानी से ऐड कर सकते हैं। फिर ये मेरा सहजन का प्लांट है। सहजन भी आप इस समय अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। इस साल तो अब नहीं इसमें फ्रूटिंग होगी, बट नेक्स्ट ईयर आपको बहुत आराम से खूब सारी फ्रूटिंग मिलेगी, तो इसको भी आप इस समय अभी अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। प्लस आप नींबू के प्लांट को भी आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। आप ये मेरा नींबू का प्लांट देख रहे हैं, इसकी केयर कैसे करनी है मैं आई बटन में दे दूँगी, मैंने ऑलरेडी इस पर वीडियो बना रखा है, तो वो आप लोग देख सकते हैं कि कैसे इसकी केयर की जाती है। जो इस तरह ये फ्रूट से लदा हुआ है, ये भी बहुत हार्डी प्लांट होता है। इसको आप बहुत कम केयर में बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं और खूब सारी फ्रूटिंग पा सकते हैं अपने नींबू के प्लांट में। तो ये आप लोगों के लिए बहुत अच्छा ऑप्शन है अपने गार्डन में ऐड करने के लिए। नेक्स्ट हमारा जो आता है वो हमारा अमरूद हो गया। अमरूद वगैरह भी बहुत हार्डी प्लांट होता है और इसमें भी बहुत सारी वैरायटीज़ मार्केट में अवेलेबल हैं जो कि आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। ये मेरी बेटी गीतिका जो कि नींबू तोड़ रही है, harvesting कर रही है। काफ़ी सारे टमाटर और हो गए थे हमारे गार्डन में और नींबू वगैरह भी, भिंडी, शिमला मिर्च ये सब हो गए थे। तो आ, हमने सोचा कि आप लोगों को बताने के साथ साथ हार्वेस्टिंग भी कर ली जाए। तो इस तरह आप ये सब प्लांट्स हैं जो कि आप अभी ऐड कर सकते हैं अपने गार्डन में। आप अमरूद भी आसानी से लगा सकते हैं इस समय अपने गार्डन में। और दूसरा, बरसात के सीज़न में कोई भी लगा सकते हैं आप प्लांट अपने गार्डन में। अभी लेकिन गर्मियों में जो इस समय ये जो सीज़न चल रहा है, इसमें जो प्लांट्स हैं वो मैं आप लोगों को बता रही हूँ। ये देखिए मेरे अमरूद में भी काफ़ी कलियाँ निकल आई हैं, बल्कि अमरूद फॉर्म होने लगे, फ्रूट्स बनने लगे हैं। ये मेरे अमरूद की वेरीगेटेड वैरायटी है। अमरूद के भी मेरे पास तीन चार वैरायटीज़ हैं। एक ये वेरीगेटेड वैरायटी है, एक नॉर्मल वाली अमरूद की वैरायटी है और एक पिंक गुआवा की भी वैरायटी है। ये जो इस प्लांट में इसकी लीव्स भी वेरीगेटेड होती हैं, प्लस फ्रूट भी इसका वेरीगेटेड होता है और फ्रूट का साइज़ बहुत बड़ा होता है। जब ये पूरे बड़े हो जाएंगे तब मैं आप लोगों को शो करूँगी, दिखाऊँगी कि कितना बड़ा साइज़ होता है हमारे अमरूद के प्लांट का। पिंक वाला जो फ्रूट था उसको तो मैंने आप लोगों को दिखाया ही था। फिर है भिंडी। भिंडी भी आप इस समय अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं बहुत आसानी से, बीजे से बहुत आसानी से ग्रो हो जाती है और ज़्यादा इसमें टाइम नहीं लगता है। लेकिन बस ये ध्यान रखें कि जब भी बीजे लगाएं तो उनको थोड़े दिन के लिए जब तक अच्छे से डेवलप नहीं हो जाता हमारा सैम्पलिंग, तब तक आप इसको थोड़ा सा शेडेड एरिया में ही रखें तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा तेज़ धूप में जो उसके किल्ले निकलते हैं वो सब हमारे किल्ले मुरझा जाते हैं और सूख जाते हैं, क्योंकि धूप आजकल बहुत ज़्यादा तेज़ हो रही है और सब प्लांट्स जो हैं वो जले जा रहे हैं। तो अब आगे मैं भी कोशिश करूँगी कि अपने जो मेरा टेरेस गार्डन है उसमें ग्रीन नेट लगाऊँगी, क्योंकि बिना ग्रीन नेट के हमारे जो भी प्लांट्स हैं वो चल नहीं पाएंगे और आगे से बढ़ेंगे नहीं, सब सूख जाएंगे। तो ग्रीन नेट ऐड करना बहुत ज़रूरी है। फिर ये हमारा करौंदा का प्लांट है, देखिए इसको ये देसी वाला हमारा करौंदा है, इसको दो साल हो गए हैं अब कि ये अच्छे से फ्रूटिंग करेगा। तो आप करौंदे को भी ऐड कर सकते हैं इस समय अपने गार्डन में। फिर ये शिमला मिर्च का प्लांट है जो कि मैंने अक्टूबर नवंबर में ग्रो किया था सीड से, और अभी भी देखिए इसमें हार्वेस्टिंग लगातार हो रही है। अब क्योंकि गर्मी ज़्यादा हो गई है इसलिए मैंने इसको थोड़ा सा शेड एरिया, शेडेड एरिया में रख दिया है जहाँ पर धूप बहुत कम आती है। आ, तो अच्छे से ग्रो कर रहा है। अभी भी ये प्लांट हमारा चल रहा है और देखिए कितनी बढ़िया शिमला मिर्च हमें इससे अभी भी खाने को मिल रही हैं। तो आ, ये भी आ, लेकिन अब ये है कि ये इस समय अब आप ग्रो नहीं कर सकते हैं। ये तो मेरे पहले के प्लांट्स हैं जो मैंने नवंबर, अक्टूबर नवंबर में लगाए थे बीजों के थ्रू, अब उनसे फ्रूटिंग अभी भी जारी है और सर्दियों भर तो हमने खूब फ्रूटिंग शिमला मिर्च से ली ही है, मैंने आप लोगों को अपने वीडियोस में दिखाया भी है। तो ये थे हमारी आज की कुछ हार्वेस्टिंग और कुछ टिप्स आप लोगों के लिए कि कौन से फ्रूट्स और वेजिटेबल्स आप अभी लगा सकते हैं। तो कैसा लगा आपको हमारा आज का वीडियो? अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा। So keep watching and thank you for watching the video.